Persians का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Persians जो है वो पर्शियन का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा पर्शियन को हम Persians कहते हैं। और पर्शियन का अर्थ होता है ईरान का निवासी, ईरानी, फारसी भाषा या फारसी, यानी कि जो भी फारस देश का निवासी होता है या ईरान का निवासी होता है। जैसे भारत के निवासी को हम इंडियन कहते हैं, एक से ज़्यादा को इंडियंस कहा जाता है, उसी तरीके से जो ईरान का निवासी होता है उसको हम पर्शियन कहते हैं, एक से ज़्यादा को Persians कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हम फारसियों से मदद की प्रतीक्षा कर रहे हैं तो आप कहेंगे we await help from the Persians, we await help from the Persians. या अगर आप ये कहना चाहें कि फारसी इसका इस्तेमाल हमें मात देने के लिए कर सकते थे तो आप कहेंगे the Persians could use it to outflank us, the Persians could use it to outflank us. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने फारसियों को सौंपने के बजाय अपने शहर को छोड़ दिया तो आप कहेंगे they abandoned their town rather than submit to Persians.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।